सर्वप्रथम तो जय श्री कृष्ण। आज हम लोग एक कथा सुनेंगे जो बड़ी ही धार्मिक, मार्मिक तथा आध्यात्मिक है। इस कथा को बड़े ही ध्यान से आप सुने, क्योंकि किसी भी कथा को ध्यान से सुनने पर ही कथा समझ में आता है तथा कथा का आनंद भी आता है। तो चलिए कथा को सुनते हैं। उशीनर देश के राजा शिबी एक दिन अपनी राजसभा में बैठे थे। उसी समय एक कबूतर उड़ता हुआ आया और राजा की गोद में गिरकर उनके कपड़ों में छिपने लगा। कबूतर बहुत डरा जान पड़ता था। राजा ने उसके ऊपर प्रेम से हाथ फेरा और उसे पुचकारा। कबूतर से थोड़े पीछे ही एक बाज उड़ता आया और वह राजा के सामने बैठ गया। बाज ने मनुष्य की बोली में कहा, आप न्याय को जानने वाले राजा हैं। आपको किसी का भोजन नहीं छीनना चाहिए। यह कबूतर मेरा भोजन है, आप इसे दे दीजिए। महाराज शिबी ने कहा, तुम मनुष्य की भाषा बोलते हो, साधारण पक्षी तुम नहीं हो सकते, लेकिन तुम चाहे तो या जो कोई हो, यह कबूतर मेरी शरण में आया है। मैं शरणागत का त्याग नहीं करूँगा।
बाज बोला, मैं बहुत भूखा हूँ। आप मेरा भोजन छीनकर मेरे प्राण क्यों लेते हैं? राजा शिवी बोले, तुम्हारा काम तो किसी भी मांस से चल सकता है। तुम्हारे लिए यह कबूतर ही मारा जाए, इसकी क्या आवश्यकता है? तुम्हें कितना मांस चाहिए? बाज ने कहने लगा, महाराज, कबूतर मरे या दूसरा कोई प्राणी मरे, मांस तो किसी को मारने से ही मिलेगा। सब प्राणी आपकी प्रजा है, सब आपकी शरण में है। उसमें से जब किसी को मारना ही है तो इस कबूतर को ही मारने में क्या दोष है? मैं तो ताज़ा मांस खाने वाला प्राणी हूँ और अपवित्र मांस मैं खाता नहीं। मुझे कोई लोभ भी नहीं है। इस कबूतर के बराबर तौल कर किसी पवित्र प्राणी का ताज़ा मांस मुझे दे दीजिए। मेरी भूख उतने से बुझ जाएगी। राजा ने विचार किया और बोले, मैं दूसरे किसी प्राणी को नहीं मारूँगा। अपना मांस ही मैं तुमको दूँगा। बाज बोला, एक कबूतर के लिए आप चक्रवर्ती सम्राट होकर अपना शरीर क्यों काटते हैं? आप फिर से सोच लीजिए।
राजा ने कहा, बांझ, तुम्हें तो अपना पेट भरने से काम है। तुम मांस लो और अपनी भूख मिटाओ। मैंने सोच समझकर लिया है। मेरा शरीर अजर अमर नहीं है। शरण में आए एक प्राणी की रक्षा में शरीर लग जाए, इससे अच्छा इसका दूसरा कोई उपाय नहीं हो सकता। महाराज की आज्ञा से वहाँ कांटा मंगवाया गया। एक पलड़े में कबूतर बैठाया गया, दूसरे पलड़े में महाराज ने अपने हाथ से काट कर अपनी बाई भुजा रख दी। लेकिन कबूतर का पलड़ा भूमि से उठा नहीं। महाराज शिबी ने एक पैर काट कर रख दिया और जब फिर भी कबूतर भारी रहा तो दूसरा पैर भी काट कर चढ़ा दिया। इतने पर भी कबूतर का पलड़ा भूमि पर ही टिका रहा। महाराज शिबी का शरीर रक्त से लथपथ हो गया, लेकिन उन्हें इसका कोई दुख नहीं। अब की बार वे स्वयं पलड़े पर बैठ गए और बांझ से बोले, तुम मेरे इस देह को खाकर अपनी भूख मिटा लो।
महाराज जिस पलड़े पर थे, वह पलड़ा इस बार भारी होकर भूमि पर टिक गया था और कबूतर का पलड़ा ऊपर उठ गया था। लेकिन उसी समय सबने देखा कि बाज तो साक्षात देवराज इंद्र के रूप में प्रकट हो गया है और कबूतर बने अग्नि देवता भी अपने रूप में खड़े हैं। अग्नि देवता ने कहा, महाराज, आप इतने बड़े धर्मात्मा हैं कि आपकी बराबरी में तो क्या विश्व में भी कोई भी यह काम नहीं कर सकता। इंद्र ने महाराज का शरीर पहले के समान ठीक कर दिया और बोले, आपके धर्म की परीक्षा लेने के लिए हम लोगों ने यह बाज और कबूतर का रूप बनाया था। आपका यश अमर रहेगा। दोनों देवता महाराज की प्रशंसा करके और उन्हें आशीर्वाद देकर अंतर्धान हो गए। तो आज के लिए इतना ही। फिर किसी दिन अन्य वीडियो मिलते हैं। तब तक के लिए जय श्री कृष्ण, जय श्री कृष्ण।